I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
Hi guys, welcome back to my channel. तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले प्रोसेस। तो आपको इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए चाहिए एक मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल और एक हाफ नींबू। ठीक है, यहाँ पे मैंने हाफ नींबू ले लिया है और इसे आपको पूरा स्क्वीज़ कर देना है आपके ऑयल में। ये आप देख सकते हैं जैसे मैं स्क्वीज़ कर रही हूँ और आप बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स भी करना है। तो आप पूरा हाफ लेमन इसमें यूज़ करें, ये बहुत ही बेनिफिशियल है। और आप चाहें तो स्पून से या फिर फिंगर से आपको इसे मिक्स करना है और इसे तब तक मिक्स करना है तब तक ऑयल, जब तक ऑयल और लेमन का जो जूस है वो मिक्स ना हो जाए, बिल्कुल इस तरह से ना दिखे, तब तक आपको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद में आपको इसे लगाना है। तो ये कुछ मिक्स होने जाने के बाद में कुछ इस तरह का ये दिखेगा। ठीक है, बिल्कुल भी ये आ, मतलब ग्रीसी नहीं रहेगा आपके स्कैल्प पे। सो चलिए इसे लगा लेते हैं। तो ये जो मिक्सचर है इसे हमें अपने बालों में लगाना है। तो सबसे पहले अपने बालों को टेंगल फ्री कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा हेयर ऑयल मैंने आपको बताया है, इससे आपका डैंड्रफ बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो इसलिए, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे मैंने अपनी स्कैल्प को हेयर जो स्कैल्प है आपको उसमें इस ऑयल को लगाना है, कैसे मैं लगा रही हूँ, बिल्कुल सेम इसी प्रोसीजर में आपको भी इसे लगाना है और इसे अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से लगाना है और उस अच्छे से मसाज करनी है लगाने के बाद में। ये आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत भी डैंड्रफ हो होगा या बहुत ज़्यादा भी डैंड्रफ होगा तो आपका ये दो दो बार के यूज़ में आपका ख़त्म कर देगा ये डैंड्रफ बिल्कुल भी। और जिसको लेमन सूट ना होता हो वो ना लगाएं प्लीज़। सो इसलिए, और आप देख सकते हैं कि मैं इसे कैसे अप्लाई कर रही हूँ, वैसे ही सेम प्रोसेस में आपको इसको अप्लाई करना है। आपको इसके, आप इसे और पूरे हेयर्स में लगा सकते हैं और आप चाहें तो आप सिर्फ स्कैल्प में लगा सकते हैं। बिल्कुल भी ग्रीसी नहीं लगेगा, स्मेल नहीं आएगी, कुछ भी नहीं होगा इस हेयर ऑयल में। तो आप देख सकते हैं कि मैं कैसे अपने स्कैल्प में लगा रही हूँ और कैसे मैं मसाज कर रही हूँ। अभी मैं मसाज भी करके दिखाऊंगी कि आपको कैसे इसे रूट्स में मिलाना है। तो यहाँ पे पहले हम तेल लगा लेते हैं, इसके बाद इसे हम मिलाएंगे। सो गाइज़, ये वाला डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म कर देगा ये वाला हेयर ऑयल। यही मेरा आज का वीडियो है। I hope आप लोग को पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो please like, share and subscribe to my channel. और अगर कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा, मैं ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करूँगी। सो, इसी तरह आपको फुल आपके फुल हेड में ये ऑयल आपको लगा लेना है, बहुत ही अच्छे से अप्लाई करना है इसे। और जहाँ जहाँ आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो, और हाँ थोड़ी सी सेंसेशन होगी ज़रूर, क्योंकि जब डैंड्रफ होते हैं तो आपको खुजली भी होती है, तो आप उसे कभी कभी सर में हाथ चला जाता है या फिर आप उसको आ, खुजला भी देते हैं, तो इसलिए थोड़ी सी सेंसेशन होगी बिकॉज ऑफ लेमन। तो इसमें कोई दिक्कत, आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, ज़रा भी डरने की ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि मेरा पूरा ऑयल ख़त्म हो चुका है और मैं इसे अच्छे से अप्लाई करके मसाज करूँगी। आप देख सकते हैं मैंने फास्ट फॉरवर्ड पर लगा दिया। पाँच पाँच से छः मिनट तक आप मसाज करें एंड then इसके बाद बन या फिर पोनी या पोनी या फिर आप हेयर टाई कर लें, अपने चोटी बना लें, जो भी आपको अच्छा लगता हो। तो ये आप देख सकते हैं मैंने अपनी सारा, मेरा जो सारा ऑयल है वो ख़त्म हो चुका है और मैं इसे अच्छे से अप्लाई करके टिप्स से, रूट से लेकर टिप्स तक मैंने इसे अप्लाई किया हुआ है और बहुत ही अच्छे से अप्लाई किया हुआ है। सो लग जाने के बाद में आपको इसे टाई कर लेना है।
सो गाइस मैंने लगा लिया है, अब मैं इसको ओवरनाइट रखूँगी एंड इसके बाद में मैं कल वॉश करूँगी। तो मैं इस मैं इसे तीन से चार साल पहले से लगा रही हूँ। जब भी ठंड का सीज़न आता है तो थोड़ा बहुत डैंड्रफ सभी के, के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो इसलिए। और ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और इजीली किसी के भी घर में मस्टर्ड ऑयल और लेमन कहीं भी मिल जाएगा, तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। आई होप आप लोग को ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe to my channel. मिलती हूँ अपने नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो और व्लॉग के साथ में। तब तक के लिए बाय गाइज, और प्लीज़ ज़रूर इसे ट्राई करना, आपका डैंड्रफ गारंटीड ख़त्म हो जाएगा। दिस इज़ माई गारंटी कि ये ख़त्म हो जाएगा आपका जो डैंड्रफ का प्रॉब्लम है। आपको वीक में इसे सिर्फ दो बार लगाना है, दैट्स इट. दो, दो से तीन बार आपने लगाया और आपका डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा जड़ से। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye guys, love you all, take care, stay home, stay safe, bye guys.